नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel unique study 360 में। दोस्तों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं अपना जो बायोलॉजी की हमारी डेली जो क्लास होती है, उस डेली क्लास में आज का हमारा टॉपिक जो है उसका नाम है plant harmones. तो आज हम बेसिकली डिस्कस करेंगे हमारे प्लांट में कौन-कौन से हार्मोन्स पाए जाते हैं, उन हार्मोन्स का कौन सा काम होता है। दोस्तों बेसिकली ये टॉपिक जो है बहुत छोटा सा टॉपिक है, मोस्टली दस बारह पंद्रह मिनट में कंप्लीट हो जाएगा। लेकिन ये टॉपिक जो है एक ऐसा नॉलेज देके जाएगा आपको कि हर एग्ज़ाम में ऐसा कोई एग्ज़ाम नहीं है जिसमें बायोलॉजी से टॉपिक उठे और प्लांट हार्मोन का टॉपिक ना उठे। पांच टाइप के हार्मोन्स हैं, दस मिनट का लेक्चर होगा आपका, कंप्लीट हो जाएगा और हर एग्ज़ाम में आपको एक टॉपिक जो है एक नंबर दे के जाएगा। तो सबसे पहले चलिए हम स्टार्ट करते हैं, देखते हैं कि plant harmones में क्या है। सबसे पहले हम थोड़ा प्लांट मार्फोलॉजी समझते हैं कि प्लांट क्या है। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि प्लांट जो है, हम देखते हैं कि प्लांट बेसिकली होता ही है, प्लांट जो है वो मूव नहीं करता है। बट प्लांट मूव नहीं करता इसका मतलब ये नहीं है कि प्लांट कुछ चीज़ों को महसूस नहीं करता है। प्लांट हर चीज़ों को महसूस करता है, सनलाइट को महसूस करता है, वो रिस्पॉन्ड भी करता है, ग्रेविटी को भी महसूस करता है, लाइट को महसूस करता है, टच को महसूस करता है, सीजनल एक्टिविटी जो होती हैं जैसे पत्तों का झड़ना, फिर जब बसंत की ऋतु आती है तो पौधे हरे भरे हो जाते हैं, तो उन सब चीज़ों को जो प्लांट जो है वो महसूस करता है, सेंस करता है, लाइट की तरफ ग्रो करता है, लाइट की तरफ बेंड हो जाता है। तो ये सब चीज़ें जो है प्लांट बेसिकली जैसे हम महसूस करते हैं वैसे प्लांट भी महसूस करता है, बट ये है कि प्लांट मूव नहीं करता वो अलग बात है। तो इसका मतलब ये नहीं कि प्लांट मूव नहीं करता तो वो सेंस नहीं करता, प्लांट में प्लांट भी सेंस करता है। तो दोस्तों हम देखते हैं, बेसिकली हमने आपको बता ही दिया है कि जो प्लांट जो हार्मोन्स होते हैं क्या करते हैं। हार्मोन्स हमारी बॉडी में केमिकल मैसेंजर की तरह काम करते हैं, एक सेल से दूसरे सेल तक केमिकल्स को पहुंचाते हैं, फिर वो पूरी बॉडी में सेक्रेट होकर पहुंच जाता है और उससे हमारी बॉडी क्या करती है, केमिकल मैसेंजर की तरह काम करती है, तभी हमारी बॉडी के जो पूरे फंक्शन हैं वो काम करते हैं। तो उसी तरह दोस्तों प्लांट में भी होता है कि हार्मोन्स क्या करता है, एक सेल से दूसरे सेल तक सूचनाओं का आदान प्रदान करता है, केमिकल मैसेज पहुंचाता है, जिससे प्लांट की जो है टोटली ग्रोथ होती है। ग्रोथ और डेवलपमेंट जो होता है प्लांट का वो टोटली हार्मोन्स पर डिपेंडेंट होता है। तो हार्मोन्स का यही काम होता है बॉडी में कि एक सेल से दूसरे सेल तक केमिकल जो चीज़ें हैं केमिकली उनको पहुंचाना, तो यही सब काम होता है हार्मोन्स का। तो बेसिकली जो plant harmones हैं वो बेसिकली पांच टाइप के होते हैं और ये पांच ही हार्मोन्स हैं जो घूम फिर के सारे पेपर में पांच ही हार्मोन्स से कोई ना कोई एक हार्मोन्स हर बार एग्जाम में पूछा जाता है आपके। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमारा सबसे पहला हार्मोन जो है इथाइलिन। और बॉडी में जो प्लांट में और बॉडी में जो भी पाए जाते हैं हार्मोन्स, उनका बेसिकली हर जो हार्मोन्स होता है, हर हार्मोन्स का जो वर्क होता है वो डिफरेंट होता है एक दूसरे से। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इथाइलिन। इथाइलिन क्या होता है दोस्तों? इथाइलिन का काम क्या होता है, fruit ripening and abscission. Fruit ripening का मतलब क्या, कच्चे फलों को पकाने में काम आता है इथाइलिन। और क्या करता है एब्सिशन। एब्सिशन का मतलब होता है कि जो हमारे पौधे होते हैं उनसे जो पत्तियाँ टूट टूट के गिर जाती हैं, जब हमारा फल पक जाता है, फ्रूट राइपन हो जाता है, तो हमारे पेड़ से टूट के अपने आप नीचे गिर जाता है। तो उन सब में उन सब में उस उन सब का जो रिस्पॉन्सिबल होता है वो हमारा होता है इथाइलिन।
फिर नेक्स्ट हमारा आता है जिब्रेलिन। जिब्रेलिन का काम क्या होता है दोस्तों, ये क्या करता है, डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है और जो हमारा जो प्लांट है उसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट में इसका बहुत बड़ा रोल है जिब्रेलिन का। ये जिब्रेलिन बेसिकली करता है, डॉर्मेंसी का मतलब होता है कि जो पौधे सुसुप्त अवस्था में हो जाते हैं, यानी मतलब उनको सनलाइट सब कुछ प्रॉपरली मिल रहा है बट फिर भी उनका डेवलपमेंट ग्रोथ नहीं हो पाता है, तो उस डॉर्मेंसी को ये तोड़ देता है। सीड जो है उनको स्प्राउट करता है, स्प्राउट करने में मदद करता है, ब्रेक करने में मदद करता है, बढ़ने में, अंकुरण होने में। बड्स का, बड्स मतलब कलियाँ, फूल जो कलियाँ होती हैं उनको बढ़ने में मदद करता है। जब कलियाँ बढ़ेंगी तभी तो शाखाएँ बनेंगी। तो बेसिकली जो है जिब्रेलिन पूर्णतया क्या करता है, प्लांट जो प्लांट होता है उसकी ग्रोथ और डेवलपमेंट में एक बड़ा रोल है इसका, जिब्रेलिन का। नेक्स्ट हमारा आता है cytokinin. cytokinin क्या होता है, Promote cell division and prevent senescence. तो ये जो cytokinin होता है, साइटोकाइनिन क्या करता है, प्रमोट सेल डिवीजन, यानी सेल डिवीजन करता है। एक सेल से कई, मतलब एक कोशिका, फिर जब नई कोशिकाओं का निर्माण होगा तभी बॉडी का डेवलपमेंट होगा। तो जब तक कोशिकाओं का निर्माण नहीं होगा नहीं का, तब तक डेवलपमेंट नहीं होगा। तो यह क्या करता है, कोशिकाओं सेल का डिवीज़न कराता है ताकि जो प्लांट है उसमें डेवलपमेंट हो सके। और सेंसेशन का मतलब होता है प्लांट को हरा भरा रखता है, मतलब सेंसेशन का मतलब एक टाइप से बुढ़ापा आना, आना ना, सूख जाना, पेड़ का डल हो जाना, तो उन सब चीज़ों से cytokinin जो है बचाता है। फिर क्या है, नेक्स्ट हमारा है एब्सिसिक एसिड। एब्सिसिक एसिड का काम क्या होता है, close the stomata and maintain dormancy, यानी ये डॉर्मेंसी को मेंटेन करता है। जब पेड़ को सुसुप्त अवस्था की ज़रूरत होती है तो सुसुप्त अवस्था में पेड़ आ जाता है, और जब पेड़ का डेवलपमेंट होना होता है तो डेवलपमेंट होता है। तो उस डॉर्मेंसी को मेंटेन कौन करता है, एब्सिसिक एसिड मेंटेन करता है। नेक्स्ट हमारा आता है ऑक्सिन, मोस्ट इंपॉर्टेंट। अब अगर मैं कहूँ तो ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये ऑक्सिन जो है कई बार एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है कि ऑक्सिन का, का क्या काम होता है। तो ऑक्सिन का काम क्या होता है, involve in tropism and apical dominance. Tropism का मतलब होता है जब हम मान लीजिए हमारा एक कमरा है, कमरे में एक गमला रखा है, गमले में एक पेड़ लगा हुआ है, डायरेक्टली सनलाइट तो यहाँ तक पहुँच नहीं रही है। मान लो रूम में आपकी कोई विंडो है, विंडो से जब लाइट अंदर आती है तो पेड़ क्या करता है, उस लाइट की तरफ बेंड हो जाता है। तो बेंड होने की जो प्रक्रिया होती है, एक एक्शन जो होता है वो क्या होता है, वो ट्रॉपिज्म होता है, यानी प्रकाश की तरफ पौधे का मुड़ना ट्रॉपिज्म कहलाता है। एपिकल डोमिनेंस का मतलब होता है कुछ पौधे होते हैं जिनमें कलियां और बड्स जो होती हैं वो छोटी-छोटी होती हैं और एपिकल एपिक्स का जो तना होता है स्टेम वो ज़्यादा बढ़ जाता है, तो उसे एपिकल डोमिनेंस कहते हैं। अब हम देखते हैं कि इथाइलिन का क्या काम होता है। इथाइलिन क्या है, बेसिकली एक गैस हार्मोन्स है, और इथाइलिन के दो काम होते हैं, एक तो फूलों को पकाना, फलों को पकाना, और दूसरा क्या होता है कि पके हुए फलों का पकने के बाद पेड़ से अपने आप फल का टूट के गिरना, पत्तियों का गिरना, फूलों का टूट के गिरना, तो वो सब काम क्या, वो सब इथाइलिन के द्वारा होते हैं।
और ethylene is an unusual plant hormone, ये एक अनयूजुअल plant harmones है क्योंकि ये एटमॉस्फेयर में गैस के साथ गैस है, एटमॉस्फेयर में रहेगा, that mean it can move through the air, ये एयर के थ्रू मूव होता है, फलों को पकाता है। Can use another apple, एक फल पकेगा फिर दूसरा फल पकेगा। मान लीजिए एक फल उसमें से स्पॉइल हो गया, सड़ गया, तो उसके संपर्क में जितने भी फल आएंगे वो सारे स्पॉइल हो जाएंगे, इसीलिए इसको कहते हैं ये एक अनयूजुअल plant harmones होता है। जैसे हमारा इसमें एग्जाम्पल में आप देख सकते हैं, जैसे ये हमारा एक टमाटर है, अभी ये टमाटर पका नहीं है, ये हरा है, फिर जब इस पर एथाइलिन आएगा, एथाइलिन एक्शन करेगा तो इस पर ये, ये पकने के बाद कुछ इस ऐसा हो जाएगा, यानी कलर को बदल देता है, रेड कलर में ला देता है, उसको पका देता है, फिर ये पकने के बाद टूट के अपने आप गिर जाता है। तो ये काम जो होता है वो एथाइलिन का होता है। नेक्स्ट हमारा आता है जिब्रेलिन। जिब्रेलिन का क्या काम होता है? Gibberellin are hormones that cause the plant to grow, यानी जो प्लांट को ग्रो करने में मदद करता है वो जिब्रेलिन करता है। फिर gibberellin are applied to plant by scientist, यानी कुछ साइंटिस्ट जब पौधों पे जिब्रेलिन को अप्लाई करते हैं, the stem grow longer, यानी उसका जो तना है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। Some gardeners are horticultural scientist add gibberellin to increase the growth of plant, यानी जिब्रेलिन का यूज किया जाता है बागवानी में ताकि पौधों का जो तना है उसका डेवलपमेंट हो सके। और जब जिब्रेलिन की कमी हो जाती है तो क्या होता है, पौधा जो है वो डॉर्फ, डॉर्फ मतलब क्या होता है, बौने पौधे। तो कभी-कभी ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि बौने पौधे में किसकी कमी होती है, कौन से हार्मोन के कारण होता है, तो वो जिब्रेलिन के कारण होता है। फिर क्या होता है, another function of gibberellin is to stop dormancy, यानी डॉर्मेंसी को मतलब डॉर्मेंसी को रोक देता है। यानी डॉर्मेंसी मतलब क्या कहता है, डॉर्मेंसी को जब रोक देगा तो पौधा जो है रेस्टिंग कंडीशन में आ जाएगा, तो पौधे की थोड़ी जो है डेवलपमेंट रुक जाएगी, इसीलिए पौधा जो है ड्वार्फ हो जाता है, इसीलिए पौधा हमारा बौना हो जाता है। देखिए इसमें पौधे में जो बड्स हैं, जो शाखाएं वो छोटी छोटी और तना जो है वो बहुत लंबा है। तो ये किसके कारण होता है, ये होता है जिब्रेलिन के कारण। नेक्स्ट हमारा आता है cytokinin. Cytokinin hormones that cause plant cell to divide, यानी प्लांट की सेल को डिवाइड करने में मदद करता है। Cytokinin were discovered from the attempt to grow plant tissue in artificial environment, यानी आर्टिफिशियल एनवायरनमेंट में जो प्लांट का डेवलपमेंट और ग्रोथ की जाती है वो साइटोकाइन के द्वारा होती है, क्योंकि ये सेल डिवीजन करता है। जब साइटोकाइनिन सेल डिवीजन करेगा, कोई भी बॉडी हो, जब सेल डिवीजन होगा तो उसका डेवलपमेंट जो है वो ऑटोमेटिक होने लगेगा। उसके बाद आता है, उसके बाद हमारा आता है एब्सिसिक एसिड। तो एब्सिसिक एसिड का काम क्या होता है, Abscisic acid is an misnamed because it was once believed to play a role in abscission, यानी जो पौधों में जो डल अपन आ जाता है, लेजी पौधे हो जाते हैं, सूखने लगते हैं, एक्चुअली उसमें भी ये काम करता है। But we know that abscission is caused by ethylene, लेकिन मेन रोल जो एब्सिशन में होता है वो हमारे एथाइलिन का होता है। The actual role of abscisic acid is to close Is to close the stomata, यानी रंध्र को बंद करना, पौधे में जो पत्तियों में रंध्र होते हैं उनको बंद करना। The tiny openings leaf that allow to substance to enter and leave, यानी पत्तियों में छोटे छोटे छिद्र होते हैं जिन्हें रंध्र कहते हैं, जिनके द्वारा सबस्टेंस इंटर होते हैं और बाहर निकलते हैं। तो उन सब उसको कंप्लीट करने में किसका काम होता है, तो उसको कंप्लीट करने का काम जो होता है वो एब्सिसिक एसिड का होता है। स्टोमेटा को खोलना, रंध्र को ओपन करना और क्लोज करना, ये सब काम जो होता है ये किसका, एब्सिसिक एसिड का होता है। नेक्स्ट हमारा आता है और नेक्स्ट हमारा नेक्स्ट और लास्ट है हमारा ऑक्सिन। ऑक्सिन काम क्या करता है, auxin are hormones that play a role in plant growth, यानी प्लांट की ग्रोथ में बहुत बड़ा रोल है ऑक्सिन का। Auxin produced at the tip of the plant, यानी टिप यानी एपेक्स पे, नोज पे, टिप पे होता है। इन्वॉल्व इन एपिकल डोमिनेंस, यानी इसी के कारण एपिकल डोमिनेंस होता है। When the main central stem grow more stronger than other stem, यानी जो पौधे का मेन एपेक्स का जो स्टेम होता है, तना होता है, वो ज़्यादा ग्रो करता है इन कंपैरिजन टू जो इसकी शाखाएँ होती हैं और मिडिल का। जब पौधे को अपेक्स से काट दिया जाता है यहाँ से, तब ऑक्सीजन ख़त्म हो जाता है, तब क्या करता है पौधे का जो ओवरऑल डेवलपमेंट है ये शुरू हो जाता है। तो ये किसके कारण होता है, ये ऑक्सीजन के कारण होता है। फिर हम दोस्तों देखते हैं जो प्लांट मार्फोलॉजी, उसमें कुछ नॉमेनक्लेचर पूछ लिया जाता है कभी कभी कि फोटोट्रॉपिज्म क्या होता है, जियोट्रॉपिज्म क्या होता है। तो इसके बारे में देख लेते हैं। फोटोट्रॉपिज्म क्या होता है। ट्रॉपिज्म का मतलब होता है कि पौधे का किसी एक स्टिमुली की तरफ एक्शन लेना, उसे ट्रॉपिज्म कहते हैं। The movement of plant towards और away from the light is termed as photo phototropism, यानी पौधे का लाइट की तरफ मुड़ना या उसके दूसरी तरफ मुड़ना, उसे क्या कहते हैं, फोटोट्रॉपिज्म कहते हैं। Because shoot of most plant grow towards the source light, it is termed as positive photo. Light की तरफ अगर बेंड होगा तो वो पॉजिटिव होगा। Roots grow away from the light, यानी जड़ होती है वो नीचे की तरफ हमारी डेवलपमेंट हुई तो वो क्या करती है, वो नेगेटिव फोटोट्रॉपिज्म होती है। नेक्स्ट हमारा आता है जियोट्रॉपिज्म। जियोट्रॉपिज्म क्या होता है, the movement of plant organ in response to gravity is termed as geotropism, यानी ग्रेविटी की तरफ पौधे का मूव करना वो क्या कहलाता है, जियोट्रॉपिज्म कहलाता है। रूट पॉजिटिव होते हैं क्योंकि वो ग्रेविटी की तरफ नीचे मूव करती है, इसलिए उनका वो जो होता है वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म होता है। और सूट जो होता है पौधे का जो ऊपर का भाग होता है वो अपवर्ड मूव करता है तो उसे क्या कहते हैं, नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म कहते हैं। फिर नेक्स्ट हमारा आता है थिग्मोट्रॉपिज्म। थिग्मोट्रॉपिज्म का मतलब क्या होता है, the movement of plant organ is response to stimuli caused by physical contact with solid object is termed as thigmotropism. Thigmotropism का मतलब होता है जो पौधे वीक होते हैं, ऊपर की तरफ सीधे खड़े नहीं हो पाते, वो क्या कहते हैं, वीक स्टेम, जिनके तने ज़्यादा मजबूत नहीं हो जाते हैं होते हैं। Plant use twining stem and tends to climb on other plant, यानी वो दूसरे प्लांट के जो दूसरे प्लांट का जो सिरा होता है उस पर उसकी सहायता लेकर ऊपर की तरफ अपने स्टेम को डेवलप करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं, उसे थिग्मोट्रॉपिज्म कहते हैं। फिर फोर्थ नंबर पर मानता है hydrotropism. The movement of plant organ in response to water is termed hydrotropism. जो पौधे के रिस्पांस में पौधे की जो ग्रोथ होती है, प्लांट वाटर के रिस्पांस में जो पौधों की जो ग्रोथ होती है उसे हाइड्रोट्रॉपिज्म कहते हैं। Roots grow towards the source of moisture and hence are positively hydrotropism. यानी जो ऑब्वियस सी बात है, हमारी जो अर्थ है, अर्थ में नीचे की तरफ जो है वो क्या होगा, सोर्स ऑफ मॉइस्चर ज़्यादा होगा नीचे, तो जड़ें जो है नीचे की तरफ ज़्यादा ग्रो करेंगी, तो वो पॉजिटिव हाइड्रोट्रॉपिज्म हो जाता है। फिर आता है हमारा कीमोट्रॉपिज्म। कीमोट्रॉपिज्म क्या होता है, the movement of plant organ in response to chemical stimuli is called chemotropism. यानी किसी केमिकल के जरिए जो पौधे की ग्रोथ होती है वो कीमोट्रॉपिज्म होती है। जैसे पौधों में क्या होता है, एक पौधे के तने से दूसरे पौधे को तने को टच करके केमिकल लगा के फिर उसकी ग्रोथ कराई जाती है, तो वो क्या होता है, वो कीमोट्रॉपिज्म होता है। तो दोस्तों ये था हमारा कुछ प्लांट मॉर्फोलॉजी और प्लांट में, प्लांट में जो भी हार्मोन्स पाए जाते हैं उनके बारे में। एक्चुअली में ये लेक्चर बहुत छोटा है, लेकिन ये नॉलेज ऐसा है दोस्तों कि हर एग्ज़ाम में आपको इन पांचों प्लांट, जो पांच टाइप के हमने हार्मोन डिस्कस किए हैं आपके साथ, इन पांचों बस मेन फंक्शन ही पूछा जाता है कि थाइलिन क्या करती है, फ्रूट राइपनिंग करती है और एब्सिशन से बचाती है। पौधों में जो पत्तियां गिरती हैं उनका जिम्मेदार कौन होता है, तो इथाइलिन होता है। जिब्रेलिन क्या करता है, डॉर्मेंसी को ब्रेक करता है और जो अब, हमारा जो सीड्स होता है और बड्स कलियाँ उनको बढ़ने में मदद करता है, ओवरऑल पौधे की ग्रोथ करता है। cytokinin सेल डिवीजन और prevent sensation, close the stomata, maintain dormancy, ये काम क्या होता है, एब्सिसिक एसिड का होता है। ऑक्सिन क्या करता है, एपिकल डोमिनेंस करता है और ट्रॉपिज्म में भाग लेता है। तो बेसिकली बहुत छोटा सा टॉपिक है, लेकिन ये टॉपिक जो है हर एग्ज़ाम में आपको एक नंबर दे के जाएगा दोस्तों। अगर तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।